हेलो वीवर्स, आपका फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। आज की वीडियो में हम जानेंगे summer drinks name in Hindi and English. तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है लस्सी। लस्सी को Hindi और english दोनों में लस्सी ही कहते हैं, लस्सी। नेक्स्ट है गन्ने का रस। गन्ने के रस को english में शुगर केन जूस कहा जाता है, शुगर केन जूस। नेक्स्ट है पानी। पानी को english में वाटर कहते हैं, वाटर। नेक्स्ट है दूध। दूध को english में मिल्क कहा जाता है, मिल्क। नेक्स्ट है शीतल पेय। शीतल पेय को english में कोल्ड ड्रिंक्स कहते हैं, कोल्ड ड्रिंक। नेक्स्ट है संतरे का रस। संतरे के रस को english में ऑरेंज जूस कहा जाता है, ऑरेंज जूस। नेक्स्ट है नींबू पानी। नींबू पानी को english में
लेमोनेड कहते हैं, लेमोनेड।
नेक्स्ट है आम रस। आम रस को english में मैंगो जूस कहा जाता है, मैंगो जूस। नेक्स्ट है नारियल पानी। नारियल पानी को english में कोकोनट वाटर कहते हैं, कोकोनट वाटर। नेक्स्ट है मौसम्बी का रस। मौसम्बी के रस को english में स्वीट लाइम जूस कहा जाता है, स्वीट लाइम जूस। नेक्स्ट है सेक। सेक को english और Hindi दोनों में सेक ही कहते हैं, सेक। नेक्स्ट है स्मूदी। स्मूदी को Hindi और english दोनों में स्मूदी ही कहा जाता है, स्मूदी। नेक्स्ट है फ्रूटी। फ्रूटी को english और Hindi दोनों में फ्रूटी ही कहेंगे, फ्रूटी। नेक्स्ट है लिम्का। लिम्का को english और Hindi दोनों में लिम्का ही कहा जाता है, लिम्का। नेक्स्ट है कॉकटेल। कॉकटेल को Hindi और english दोनों में कॉकटेल ही कहते हैं, कॉकटेल। नेक्स्ट है मिरिंडा। मिरिंडा को Hindi और english दोनों में मिरिंडा ही कहेंगे। नेक्स्ट है माउंटेन ड्यू। माउंटेन ड्यू को english और Hindi दोनों में माउंटेन ड्यू ही कहते हैं। नेक्स्ट है आम पना। आम पना को english में कैरी जूस कहा जाता है, carry juice. So thank you friend. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।